नमस्कार हिंदी कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन प्यारे वच्चों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा नौवी का एक अध्याय सावले सपनों की याद जिसे लिखा है जाबिर हुसेन जी ने प्रस्तुत पाठ को लेखक जाबिर हुसेन ने प्रसिद पक्षी विज्ञानी सालिम अली की याद में डाइरी शैली में एक संस्मरण के रूप में प्रस्तुत किया है लेखक ने व्यक्ति चित्र के माध्यम से सालिम अली के व्यक्तित्व की विशेशताओं को उजागर किया है प्रस्तुत पाठ में सालिम अली के जीवन की अनेक घटनाओं को स्पर्श करते हुए लेखक ने ये बताया है कि ऐसी कौन सी खास घटना हुई थी जिसने सालिम अली को पक्षी प्रेमी बना दिया दूसरी और देखें तो लेखक ने परिया वरण के सनरक्षन की महत्ता पर भी प्रकाश डाला है पाठ प्रारंब करने से पूर्व हम लेखक से परिचित होते हैं जाबिर हुसैन का जन्म सन 1945 में गाव नौनही राजगीर जिला नालंदा बिहार में हुआ वे अंग्रेजी भाशा एवं साहत्य के प्राध्यापक रहे सक्रिय राजनीती में भाग लेते हुए 1977 में मुंगेर से बिहार विधान सबा के सदस्य निर्वाचित हुए और मंत्री बने सन 1995 से बिहार विधान सबा परिशद के सभापती हैं जावर हुसेन, हिंदी, उर्दू तथा अंग्रेजी तीनों भाशाओं में समान अधिकार के साथ लेखन करते रहे हैं उनकी रचनाओं में जो आगे हैं डोला बीबी का मजार, अतीत का चेहरा, लोगां, एक नदी रेत भरी प्रमुख हैं अपने लंबे राजनेतिक सामाजिक जीवन के आनुभवों में उपस्तित, आम आदमी के संघर्षों को उन्होंने अपने साहित्ते में प्रकट किया है संघर्षरत, आम आदमी और विशिष्ट व्यक्तित्वों पर लिखी गई उनकी डायरियां चर्चित प्रशंचित हुई हैं जाबिर हुसेन ने डायरी विधा में एक अभिनव प्रयोग किया है जो अपनी प्रस्तुती, शैली और शिल्प में नवीन हैं प्रस्तुत पाठ, सांवले सपनों की याद, सालिम अली की मृत्यू से उत्पन दुख और अवसाद को लेखक ने सांवले सपनों की याद के रूप में व्यक्ति किया है तो हम पाठ प्रारंब करते हैं सुनहरे परिंदों की खुबसूरत पंखों पर सवार, सांवले सपनों का एक हुजूम, मौत की खामोश वादी की तरफ अग्रसर है कोई रोक टोक सके, कहां संभव है इस हुजूम में आगे-ागे चल रही हैं सालिम अली अपने कंधों पर सैलानियों की तरह, अपने अंतहीन सफर का बोज उठाए लेकिन उनका यह जो सफर है, यह पिछले सफरों से बिलकुल अलग है क्योंकि जितने भी पिछले सफर उन्होंने किये हैं, उनसे लाट आने की उम्मीद थी लेकिन यह तो आखिरी पलायन है अब तो वे उस वन पक्षी की तरह प्रकृती मेविलीन हो रही है जो जिन्दगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जावसा हो कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लोटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दुबारा कैसे गा सकेगा सालिम अली के अनुसार लोग पक्षियों को आदमी की नजर से देखते हैं इस बात से वे बहुत दुखी रहते थे वे कहते थे कि पक्षियों को आदमी की नजर से देखना आदमी की भूल है यह अत्यंत दुखद है कि कोई मनुष्य पक्षियों की आवाज का मधुर संगीत सुनकर अपने मन में रोमांच का अनुभव नहीं कर पाता भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज का मधूर संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांच का सोता फूटता महसूस कर सकता है एहसास की ऐसी ही उबढखावर जमीन परजन में मिथक का नाम है सालिम अली यहाँ पर लेखक कहते हैं कि जैसे कृष्ण का जादू, कृष्ण की पांसूरी का जादू कभी कम नहीं हो सकता वैसे ही सालिम अली का जादू भी नहीं तूट सकता पता नहीं इतिहास में कृष्ण ने वरिंदावन में कब रासलीला रची थी? कब शोख गोपियों को अपनी शरार्तों का निशाना बनाया था? कब माखन भरे भांडे फोडे थे? दूद चाली से अपने मुँ भरे थे? कब बाटिका में छोटे-छोटे किंतु गहने पेड़ों की चाह में विश्राम किया था? कब दिल की धड़कनों को एकदम से तेज करने वाले अंदाज में बंसी बजाई थी? और पता नहीं कब वरिंदावन की पूरी दुनिया संगीत में हो गई थी? आज यदि हम वरिंदावन में जाते हैं तो इस जादू को हम महसूस कर सकते हैं वरिंदावन में रहते हुए हम ये एहसास कर सकते हैं कि ये सारा घटना क्रफ हमारे आसपास घटे थो रहा है कमजोर काया वाले साले मली को उम्र की शती में पहुँचने में थोड़े ही दिन बचे थे संभव है लंबी यात्राओं की ठकान ने उनके शरीर को कमजोर कर दिया हो और कैंसर जैसी जानलेवा बिमारी उनकी मौत का कारण बनी हो लेकिन अंतिम समय तक मौत उनकी आखों से वो रोशनी चीनने में सफल नहीं हुई जो पक्षियों की तलाश और उनकी हिवाज़त के प्रती समर्पित थी साले मली की आखों पर चड़ी दुर्मीन उनकी मौत के बाद ही उत्री थी उनके जैसा बर्ड वाचर शायद ही कोई हुआ हो साले मली उन लोगों में से थे जो प्रकृती के प्रभाव में आने की बजाए प्रकृती को अपने प्रभाव में लाने के कायल होते हैं उनके लिए प्रक्रिती में हर तरफ एक हस्ती खेलती रहस्य भरी दुनिया पसरी थी यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए गड़ी थी और इसे गड़ने में उनकी जीवन साथी तहमीना का काफी हाथ था तेहमीना स्कूल के दिनों में उनकी सहपाथी रही है सालिम अली का पक्षियों के प्रती इतना प्रेम है कि वो पक्षियों को दुखी देखकर खुद आहत हो जाते थे एक दिन केरल की साइलेंट वैली को रेगिसानी हवा के जोंकों से बचाने का अनुरोध लेकर वे चौदरी चरण सिंग्जी से मिले अब चौदरी चरण सिंग्जी तो गाउं की मिट्टे पर पढ़ने वाली पहली बूंद का असर जानने वाले नेता थे परियावरण के संभावित खत्रों का जो चित्र सालिम अली ने खीचा जो चित्र उनके सामने रखा उनसे चौदरी चरण सिंग्जी की आँखे नमक हो गई थी आज सालिम अली नहीं है चौदरी साहाब भी नहीं है कौन बचा है जो इस सोंधी मिट्टी पर उगी फसलों के बीच एक नए भारत की नीव रखने का संकल्प लेगा कौन बचा है जो हिमाले और लद्दाग की बरफिली जमीनों पर जीने वाले पक्षियों की वकालत करेगा लेखक ने यहाँ पर प्रकृति प्रेमी डि.H. लॉरेंस का भी जिकर किया है कि उनकी मौत के बाद जब लोगों ने उनकी पतनी फृड़ा लॉरेंस से पूछा कि अपने पती के बारे में कुछ बताईए तो फ्रीडा चाहती तो अपने पती लॉरेंस के बारे में धेर सारी बाते बता सकती थी लेकिन उसने क्या कहा कि लॉरेंस के बारे में लिखना मेरे लिए कुछ असंबव है मुझे मैसूस होता है कि मेरी च्छत पर बैटने वाले गुराया लॉरेंस के बारे में धेर सारी बाते जानती है मतलब कि वो अपना समय अपनी पत्नी से ज़्यादा पक्षियों के साथ बिताते थे वो गुराया उनके बारे में ज़्यादा जानती है रेडा कहती है लाूरेंस मेरी रगों में मेरी हड़्यों में समाया है लेकिन मेरे लिए कितना कठेन है उसके बारे में अपने अनुभावों को शब्दों का जामा पहनाना जटल प्राणियों के लिए सालिम अली हमेशा एक पहेली बने रहेंगे सालिम अली ने अपनी आत्म कथा फॉल आफेस पैरों में लिखा है कि किस घटना ने उनके जीवन की दिशा को परिवर्तित कर दिया बच्पन में उनके मामा ने उन्हें एक एरगन दी और इस एरगन से खेलते खेलते ही एक गुराईया घायल होकर गिर गई सालिम अली ने बताया कि नीले कंट की वह गुराईया सारे जिन्दगी उन्हें खोज के नए नए रास्तों की तरफ ले जाती रही जन्दगी की उचाईयों में उनका विश्वास एक ख्षन के लिए भी निड़िगा नहीं वो लारेंस की तरहें नसरगिक जन्दगी का प्रतिरूप बन गए थे सालिम अली प्रक्रेती की दुनिया में एक टापू बनने की बजाए अथाहा सागर बन कर उभरे थे जो लोग उनकी ब्रहमानशील स्वभाव और उनकी यायावरी यायावरी मतलब घुमते फिरते रहने का शौक रखने वाला उनके इस वभाव से परेचित हैं उन्हें महसूस होता है कि वो आज भी पक्षियों की सुराग में ही निकले हैं और उन बस अभी गले में लंबी दुर्बीन लटकाए अपने खोज पोर्ण नतीजों के साथ लोट आएंगे जब तक भी नहीं लोटते क्या उन्हें गया हुआ माल लिया जाए मेरी आखे नम है सालिम अली तुम लोटो गी न इनहीं शब्दों के साथ लेखक जाबिर हुसैन इस व्यक्ति चित्र संस्मरण को समाप्त करते हैं यहीं पर हमारा अध्याय समाप्त होता है मिलते हैं एक और नए अध्याय के साथ तब तक के लिए धन्यवाद